अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है। महामुकाबला भाई साठ हजार रुपए की रेंज के अंदर दो तगड़े फोन, दो तगड़ी कंपनियों की तरफ से, और पिछले दो साल से इनकी तरफ से काफी ज्यादा एग्रेसिवनेस हमें मार्केट में देखने को मिली है। जी हाँ दोस्तों, ये है टेक्नो का Spark 20 Pro Plus versus Redmi Note 13। बहुत ज्यादा डिमांड की जा रही थी कि कौन सा फोन बेटर है कौन सा नहीं, तो सभी कुछ आज की इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूं और सभी कुछ आपको क्लियर हो जाएगा कि which one is value for money. तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है, पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले प्राइस कंपैरिजन। प्राइस हमेशा से पाकिस्तान में बड़ा अजीब सा सीन है और पिछले कोई दो या चार महीनों से अगर हम देख रहे हैं मार्केट में, बल्कि साल ही हो गया भाई दो हज़ार तेईस के अंदर, ये जो ऑफलाइन मार्केट है ना, इनके मुंह को एक्स्ट्रा पैसे लग चुके हैं। प्राइस कुछ लॉन्च होती है, ऑफलाइन मार्केट में एक्सपेंसिव बिक रहा होता है, मतलब ब्लैक मार्केट में बिक रहा होता है, और इसका सभी क्रेडिट आपके सर पे जाता है। आप लोगों को लगता है कि पता नहीं जी कितना अच्छा फोन है भाई, इसके पांच हजार एक्स्ट्रा भर दो, दस हजार एक्स्ट्रा भर दो, नहीं मिल रहा, इसका मतलब बहुत ही अच्छा। अरे भाई थोड़ा सब्र करो, जैसे स्टॉक की सप्लाई पूरी हो जाएगी वो कंट्रोल रेट पे मिलेगा, बल्कि डिस्काउंट के साथ भी मिलेगा। लेकिन वहीं पर रेडमी ये काम करता है कि बहुत ज्यादा स्टॉक मार्केट में फेंक देता है, जिसकी वजह से ये ओवर प्राइस फोन नहीं बिक रहे होते, डिस्काउंट के साथ बिक रहे होते हैं। तो keep it in your mind कि आप लोग इसमें सबसे ज्यादा पार्ट प्ले करते हो जो ब्लैक मार्केट माफिया वाला है। अब टेक्नो के इस फोन की बात करते हैं, रिटेल प्राइस छप्पन हजार है, लेकिन आज मार्केट में पैंसठ हजार रुपए का बिक रहा है। बासठ हजार रुपए से पैंसठ हजार रुपए इसकी प्राइस कोट की जा रही है। अगर हम इसकी प्राइस की बात करते हैं तो अनडाउटली रेडमी की प्राइस से इसकी प्राइस एग्रेसिव आई है। रिटेल प्राइस की बात करता हूं, रेडमी साठ हजार की रिटेल प्राइस में आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट है, तो यहां पर प्राइस का कोई कंपैरिजन दूर दूर तक नहीं है अगर ये रिटेल प्राइस में मिले। लेकिन वहीं ओवर प्राइस मिल रहा है तो भाई रेडमी की पैसे कम है, ये डिस्काउंट के साथ छप्पन साढ़े छप्पन हजार रुपए का मार्केट में मिल रहा है और ये आज भी बासठ तिरसठ हजार का। तो ये चीज अपने माइंड में रखनी है। लेकिन अगर बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन की बात करते हैं, देखो भाई इसमें आपकी अपनी चॉइस है। फ्लैट बॉडी फ्रेम लेके आता है रेडमी का फोन, थोड़ा सा ग्लॉसी है, I P fifty four की रेटिंग लेके आता है, कैमरा मॉड्यूल की लुक नो डाउट अपीलिंग है, लेकिन दिखने वाले फोन की जो अपीलिंग लुक होती है ना, वो आप, आप खुद डिसाइड कर पाते हो कि आपको कौन सा फोन पसंद आता है। लेकिन अगर मैं टेक्नो की बात करूंगा तो नो डाउट स्लिमेस्ट फोन है। ये थोड़ा थिक है, ये eight point two M M की थिकनेस लेके आता है रेडमी का फोन। टेक्नो जो है ना लिटरली seven point eight M M के नीचे नीचे रहता है भाई थिकनेस में, और रियर पर सर्कल शेप में कैमरा मॉड्यूल मिलता है। ये दोनों फोन रियर साइड से एक पॉलीकार्बोनेट का स्टफ लेके आते हैं। अब रेडमी में ये जो ब्लू कलर है काफी ज्यादा ग्लॉसी लुक के साथ आता है, स्मजेस पकड़ लेता है, बट टेक्नो जो है ना ये स्मजेस नहीं पकड़ता। इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे थोड़ी सी इन हैंड फील में प्रीमियम लगी है, और वेट भी वन सेवेंटी फाइव ग्राम का, यहाँ पर वन एटी ग्राम का है, वेट भी कुछ ज्यादा दोनों फोन्स का नहीं है। लेकिन ओवरऑल दोनों में से एक चूज करना हो तो टेक्नो थोड़ा मुझे प्रीमियम फील हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है कि रेडमी प्रीमियम नहीं है, रेडमी भी लुक के हिसाब से अपीलिंग है। और यहाँ पर आपको I P fifty three की रेटिंग मिलती है टेक्नो के फोन में, जो कि रेडमी में I P fifty four की है। तो नंबर गेम के हिसाब से रेडमी थोड़ा सा थोड़ा सा बेटर है, बट अगेन प्रीमियमनेस यहाँ पर टेक्नो के फोन की बेटर देखने को मिल जाती है। बट अगर डिस्प्ले एक्सपीरियंस की बात करोगे अरे भाई यहाँ बहुत बड़ी लड़ाई है। कुछ लोगों को अगर पसंद आता है कर्व डिस्प्ले तो अनडाउटली टेक्नो बेटर है। 6.78 इंचेस का 120 हर्ट्ज गोरिल्ला ग्लास 5 की protection, in display fingerprint sensor लेके आता है, 1080p का रेजोल्यूशन आपको देखने को मिल जाता है। और वहीं पर अगर रेडमी के फोन की बात करते हैं, ये फ्लैट प्रोफाइल लेके आता है, बट बेजल एक्सपीरियंस रेडमी का भी बुरा नहीं है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन है, 6.67 इंचेस का डिस्प्ले है, साथ के साथ आपको यहाँ पर 120 हर्ट्ज का स्मूथ रिफ्रेश रेट मिल जाता है और काइंड ऑफ थोड़ा ब्राइटर डिस्प्ले है, क्योंकि यहाँ पर टेक्नो के फोन में 1000 का पीक ब्राइटनेस निट्स है और रेडमी के फोन में हमें मिलता है अराउंड 1500 से ऊपर का peak brightness nits. But smoothness और ड्यूरेबिलिटी के हिसाब से देखोगे तो हमारा टेक्नो थोड़ा बेटर है, क्योंकि कर्व स्क्रीन है, एक प्रीमियम फील है, क्योंकि फ्लैगशिप फोन में कर्व डिस्प्ले मिल रहे होते थे, बट अगेन एक्सीडेंटल टचेस आपको मिलेंगे, बट रेडमी में वो चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। और रेडमी का भी जो बेजल एक्सपीरियंस है सेम आईफोन जैसा फ्लैट स्क्रीन देता है ना, इस दफ़ा तो बेजल एक्सपीरियंस आपको वो देखने को मिल जाते हैं। और ब्राइटर भी ज़्यादा है, सेचुरेटेड भी ज़्यादा है, कलर थोड़े पंची सी देगा, यहाँ थोड़े से आपको लाइटर फीके फीके कलर देखने को मिलेंगे टेक्नो के फोन में। बट that doesn't mean कि इन दोनों फोन्स को कोई और फोन इस पैसों में डिस्प्ले के हिसाब से कंपीट कर सकता है। टच दोनों का ही रिस्पॉन्सिव है और दोनों का ही स्मूथ देखने को मिलता है। और डिस्प्ले में तगड़ी लड़ाई के बाद डिस्प्ले वाला पार्ट टाई है, फ्लैट डिस्प्ले के हिसाब से रेडमी, कर्व डिस्प्ले के हिसाब से टेक्नो। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिल जाता है दोनों ही फोन्स के अंदर, दस दस सेकंड वाला कस्टमाइज आप कर सकते हो। और साथ के साथ यहाँ पर वाइड वन एल वन की सपोर्ट दोनों फोन में मिल जाती है। बट अगर परफॉर्मेंस को देखेंगे तो यहाँ पर एक मेजर चेंज ये मिलेगा कि आपको स्नैपड्रैगन 685 रेडमी के फोन में मिलता है। अगेन ये आजमाया हुआ हार्डवेयर है और यहाँ भी कोई ऐसा नहीं कि नया मिलता है, यहाँ भी मीडियाटेक हीलियो जी 99 अल्टीमेट मिलता है जो कि पहले आजमाया हुआ है। ये 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड पे आता है, ये 2.2, 2.8 गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड पर आता है। बट स्नैपड्रैगन का हार्डवेयर सीपीयू के हिसाब से बेटर है, बट वहीं पर अगर जीपीयू की बात करोगे तो टेक्नो थोड़ा बेटर काम करेगा। दोनों ही फोन आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी के रैम रोम के वेरिएंट के साथ आते हैं। यूएफएस 2.2 की स्टोरेज टाइप लेके आते हैं। रीड और राइट की स्पीड की अगर बात करते हो, दोनों ही फोन यूएफएस 2.2 की स्टोरेज के साथ आते हैं, अच्छी है। और उसके साथ साथ इन रैम मेमोरी भी अच्छी है। बट अगर यूआई कंपेरिजन करोगे, ऑब्वियसली यहाँ पर रेडमी को ये एडवांटेज जाता है कि ये दो साल की तो आपको एंड्रॉयड अपडेट ऑफर करेगा और रेडमी अपनी अपडेट्स रोल आउट करता रहता है, जहाँ पर टेक्नो के अंदर आपको कोई भी यहाँ पर अपडेट वाले ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगी। दोनों फोन्स एंड्रॉइड 13 के साथ आते हैं, हाई ऑपरेटिंग सिस्टम में मिलता है टेक्नो के फोन में। कॉल रिकॉर्डिंग का एडवांटेज टेक्नो के फोन को जाता है, यहाँ पर डायलर जो है कॉल रिकॉर्डिंग वाला है। रेडमी में आपको जो है मैसेजिंग वाला जो मिलेगा, ऑपरेटर वाला कॉल रिकॉर्डर मिल जाएगा, बट रेडमी को अपडेट्स के हिसाब से एडवांटेज जाता है। बाकी इतना जितना मैंने यूज़ किया है इन दोनों फोन्स को, परफॉर्मेंस में कंसिस्टेंट हैं दोनों day to day casual usage के हिसाब से। बट अगर गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करोगे, दोनों phones hardware based gyro support करते हैं। अगेन यहाँ पर एडवांटेज टेक्नो के फोन को ये जाता है कि मीडियाटेक हीलियो जी 99 अल्टीमेट थोड़ा सा ट्वीक वर्जन है, लाइक थोड़ी सी जीपीयू की परफॉर्मेंस बेटर कर दी है जी नाइनटी नाइन से, तो यहाँ पर आपको गेमिंग स्लाइटली बेटर मिलेगी। बट स्नैपड्रैगन 685 से मेरा पहले गिला रहा है भाई, ये इतना कोई तगड़ा गेमर नहीं है, गेमिंग हार्डवेयर नहीं है अगर आप पबजी को देखते हो। बाकी अगर नॉर्मल गेम सब सफर एट बॉल पूल खेलनी हो, वो आप दोनों फोन्स के अंदर अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकते हो। बट अगर कैमरा की बात करते हैं, अब यहाँ पर टेक्नो के फ्रंट साइड पर 32 मेगापिक्सल है, रेडमी में मिलता है 16 मेगापिक्सल। टेक्नो 1080p 60 FPS और 2K की वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, बट यहाँ पर 1080p 30 FPS मिलता है। वीडियोस में अगर आप देखोगे तो कॉन्ट्रास्टी डिटेल है। स्नैपड्रैगन 695 की जो पोस्ट प्रोसेसिंग है वो वैसी ही है जैसे कि Redmi Note 12 में थी, थोड़ा सा स्टेबल रखता है, ये चीज़ माइंड में रखना है। यहाँ भी स्टेबल मोड मिल जाता है, लेकिन ये वाइड एंगल है और हायर एक्सपोजर की तरफ रहता है, थोड़ा सा एक्सपोजर मेंटेन करने में हल्का फुल्का स्ट्रगल करता है। बट ये अगर कोई चिकनी चमड़ी किसी को सफ़ेद लुक पसंद आती है, थोड़ी सी चेहरे पे ज़्यादा वाइटनेस पसंद आती है तो टेक्नो की तरफ जा सकता है, लेकिन अगर किसी को नेचुरल लुक चाहिए तो वो रेडमी की तरफ भी जा सकता है। But unfortunate ten eighty P thirty F P S है, ये चीज़ जो अपने माइंड में रखनी है। यहाँ पर सिक्सटी एफ पी एस का एडवांटेज जाता है। और फ्रंट फोटोज में भी देखोगे तो ज़्यादातर कैटेगरीज में अगर मैं एक ऐसा पर्सन हूँ जिसको नेचुरल फोटो पसंद आती है तो मैं रेडमी की तरफ जाऊंगा। और एज डिटेक्शन भी अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि टेक्नो भी कोई डिटेल अच्छी मेंटेन नहीं करता। टेक्नो भी मैंने टिकटॉक पे वीडियो डाली थी, मतलब तीन चार लाख व्यूज़ है भाई, टेक्नो नो डाउट अच्छा काम करता है। वहीं पर अगर हम रियर कैमरा की बात करते हैं, अब दोनों फोन्स के अंदर 108 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है। अब टेक्नो में भी कोई ई I S mention नहीं है और रेडमी में भी मेंशन नहीं है, लेकिन रेडमी के फोन को ये एडवांटेज आता है कि यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर भी है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है, जो कि हमें टेक्नो के फोन में नहीं मिलता। लेकिन टेक्नो का फोन टू के थर्टी एफ पी एस और ten eighty P sixty F P S भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। ये वाला क्लिप अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पर टेक्नो मुझे इस कंडीशन में ज़्यादा बेटर मिला है। Ten eighty P thirty F stable mode मैंने ऑन किया हुआ था। रेडमी का फोन थोड़ा स्टेबल जरूर रह लेता है, बट अगेन यहाँ पर थोड़ा सा एक्सपोजर लाइट को मेंटेन करने में स्ट्रगल करता है। क्लोजअप शॉट्स की बात करोगे बड़े नेचुरल लुक देता है रेडमी का फोन, लेकिन टेक्नो का फोन जो है ना ये थोड़ी सेचुरेटेड कलर प्रोवाइड करता है। अगेन कलर साइंस दोनों कंपनीज की अपनी अपनी है। मेरी अगर प्रेफरेंस होगी नेचुरल की तो रेडमी, अगर मुझे सेचुरेटेड चाहिए तो मैं जाऊंगा टेक्नो की तरफ से। बट भाई यहाँ पर हम एक चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते, वो है टेक्नो के स्पार्क 20 प्रो में एक पोर्ट्रेट वाला ऑप्शन, जहां पर पोर्ट्रेट आप टू एक्स जूम करके कैप्चर कर सकते हो। और सीरियसली में इस प्राइस सेगमेंट में ये हालांकि सॉफ्टवेयर के थ्रू काम करता है, पिक्चर को क्रॉप करेगा, फोटो कैप्चर करेगा, जहां पर डिटेल आई प्लीजिंग मिलती है। मतलब लाइक अगर ये टेलीफोटो लेंस से भी आप डिटेल खींचोगे ना तो तकरीबन मिलती जुलती मिल रही होगी इन कंडीशन में। तो टेक्नो को ये एडवांटेज आता है कि इसने अपने सॉफ्टवेयर के ऊपर, कैमरा यूआई के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम किया है, जहां पर पोर्ट्रेट्स का क्लियरली एडवांटेज टेक्नो के फ़ोन को जाता है। तो अगर आप अच्छे पोर्ट्रेट्स लेना चाहते हो तो this phone is for you. अगर आप वैसे वन एक्स में भी खींचना चाहते हो तो यहाँ पर शार्प इमेजेस हैं, एज भी अच्छे हैं, बट अगेन टू एक्स मेरी प्रायोरिटी है तो मैं टू एक्स की तरफ जाऊँगा। But videos Redmi Note 13 की अगर कंपैरेटिवली देखते हैं ना तो थोड़ी मुझे बेटर लगी है फ्रंट कैमरा की, खैर मैं बात करता हूँ तो कैमरा में यहाँ पर टेक्नो थोड़ा सा बेटर मुझे नजर आया है। अगेन यहाँ पर डुअल स्पीकर क्वालिटी की बात करते हैं, दोनों ही फोन डुअल स्पीकर क्वालिटी के साथ आते हैं, दोनों का डुअल स्पीकर बहुत अच्छा है। दोनों ही फोन तैंतीस वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आते हैं, आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी ऑफर करते हैं। टेक्नो में थोड़ा सा ये इशू है कि बैटरी टाइमिंग ज़रा कम प्रोवाइड की है, लाइक छः घंटे या सात घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम है, लेकिन रेडमी में मुझे फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस के साथ आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिला है। दोनों ही फोन फिर फोर जी वी एल टी भी सपोर्ट करते हैं और यहाँ पर टेक्नो के फोन में फोर जी प्लस की भी सपोर्ट है जो कि रेडमी के फोन में नहीं मिली। और इसी तरीके से आपको जो है ना वो जायरो हार्डवेयर बेस दोनों फोन्स के अंदर मिल जाता है, इन डिस्प्ले मिल जाता है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाता है। तो ये है एक कंपैरिजन साठ हज़ार की प्राइस पॉइंट पर अगर ये आपको रिटेल प्राइस में मिले ना तो this one will be a first priority. अगर आपको ये टेक्नो का फ़ोन नहीं लेना, इन्फिनिक्स का फ़ोन नहीं लेना, तो I think ये भी एक बुरी चॉइस नहीं है। बट अगेन हार्डवेयर मुझे आज भी सिक्स नाइन सिक्स एटी फाइव उतना बेहतर नहीं लगता। लेकिन अगर आपको फ्लैट प्रोफाइल वाला फ़ोन चाहिए, आप कंपेयर करना चाहते हो किसी वीवो, ओप्पो, Realme, Samsung के फ़ोन के साथ, तो yes this one is top priority अगर हम इसके डिस्प्ले एक्सपीरियंस की बात करते हैं। आप मुझे बताइएगा कि आपकी क्या राय है दोनों फ़ोन्स के बारे में, ये कमेंट सेक्शन में आपने ज़रूर जो है वो शेयर करना। और रेडमी को एडवांटेज यूआई के अपडेट का भी जाता है जो कि आपको टेक्नो के फ़ोन ऑफर नहीं करते। बस आज की वीडियो में तो ये मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाज़त। मैं हूं लिबास MASTECH से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।